साईं बाबा की मूर्ति को हटा दिया जाएगा रातों रात।
गौरव भाटिया, ये वोट जिहाद से आपको दिक्कत क्यों है?
हिंदू आहत है, कोई बात करने वाला नहीं है।
देखिए अमीश जी, एक बात समझनी होगी। समाजवादी पार्टी के नेता रहे हैं शफीकुर रहमान बर्क, उनपे एक बयान जो है याद आता है और आरोप लगे थे। उन्होंने मालूम है क्या कहा था? और बच्चे पैदा करो मुसलमानों, और बच्चे पैदा करो। तो किसी ने पूछा कि भाई बच्चे पैदा होंगे तो इनका ध्यान कौन रखेगा? उन्होंने कहा देखो बच्चे तो अल्लाह देता है, ध्यान लेकिन सरकार रखेगी। अब ये किस तरह का तर्क है आप मुझे बताइए। दूसरी बात, वोट जिहाद पे कमलनाथ को आप भूल गए। मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव थे, उन्होंने कहा कि सारे मुसलमान निन्यानवे प्रतिशत निकल के आए और वोट डाले तभी हम जीतेंगे। तो अगर इस तरह की प्रतिक्रिया होती और आपके शो में बैठे हैं, इन्होंने खुद कह दिया विवेक जी ने, इन्होंने कहा मुसलमानों का अधिकार है कि वो एकजुट हो जाए। अगर मुसलमानों का अधिकार है तो फिर भाई हिंदुओं का अधिकार क्यों नहीं है वो एकजुट हो जाए? और मैं सबसे बड़ी बात कहता हूं, देखिए उद्धव
भैया हिंदुओं ने अधिकार दिखाया, आपने
एक सेकंड विवेक विवेक आपको
ठाकरे के लिए अब तो
दिखाया,
शांत बैठना पड़ेगा, मेरी
ये shivsena रही नहीं।
गलत शिक्षा दी।
डिबेट में ऐसे नहीं होता।
चुनाव हारने वालों, अयोध्या का चुनाव हारने वालों,
हाँ हाँ।
शांत शांत
ये सबक लो कि क्या कमी रह गई तुम्हारे अंदर।
शांत,
न हिंदू तुम्हारे साथ है, न मुसलमान तुम्हारे साथ है, तो कोई कमी है कि नहीं?
अब प्लीज ये गलत बात है अमीश जी, ये तरीका ठीक नहीं है, प्लीज शांत करा दीजिए।
आत्मचिंतन करो, आत्मचिंतन करो।
अब ये पंच आएगा फिर इनको दर्द होगा, सुनिए, बीच में मत बोलिए, बीच में मत बोलिए।
अमीश भाई हमें भी समय दिया करो, हम अपनी बात रखें।
कूद कूदने से आपका कद नहीं बढ़ेगा बल्कि घट जाएगा, लोग समझ जाएंगे आप बौने हैं, चुप हो जाइए। अब देखिए अमीश जी, मैं आपको बड़ी पीड़ा के साथ एक बात कहता हूं।
ठीक है,
श्रद्धेय बाला साहब ठाकरे कहलाते थे हिंदू हृदय सम्राट, उनका बेटा उद्धव ठाकरे कहलाता है जालीदार टोपी मुस्लिम सम्राट। और मैं क्यों कहता हूं, मैं आपको वजह बताता हूं। इन पे अभी पूछिए वक्फ एक्ट पे इनका क्या स्टैंड है, बता नहीं पाएंगे। एनआरसी का विरोध करेंगे, सीए का विरोध करेंगे।
बताऊंगा, बताऊंगा।
और अगर हिंदुओं की हम आज बात करते हैं तो ये मुसलमानों की बात करते हैं।
ओके
किसी ने कभी सोचा था बाला साहब ठाकरे जी की औलाद नफरत करेगी हिंदुओं से और केवल और केवल तुष्टीकरण की राजनीति करेगी?
अरे तुम कौन से हिंदू हो यार? अरे कौन से हिंदू हो? अरे
ओके, आनंद दुबे, आनंद दुबे, आनंद दुबे, आनंद दुबे, ओके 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 ओके,
भैया सुनो, बाला साहब ठाकरे ने क्या कहा था बता दूं आपको।
नहीं नहीं पहले नहीं नहीं पहले तो मुझे एक बात बताइए अमीश भाई, एक बात मुझे बताइए कि जेपीसी में जब वक्फ बोर्ड का मामला गया है तो इसमें इनका क्या रोल है?
बाला साहब ठाकरे ने कहा था हिजड़े झुकते हैं सोनिया गांधी के सामने, और आजकल सोनिया गांधी के सामने कौन झुकता है पूरा देश जानता है।
जेपीसी के रिपोर्ट के पहले कोई कोई फैसला देना चाहते हैं क्या गौरव भाटिया जी?
सोचिए।
गौरव भाटिया जी आप महाधिवक्ता है ना, आप जेपीसी में चल रहे मामले पर कोई फैसला देना चाहते हैं?
नहीं, आप मुझे बताइए, चलिए वक्फ पे आपका क्या स्टैंड है? आप समर्थन करते हैं
आनंद दुबे की टर्न है, आनंद दुबे की टर्न है,
आप जेपीसी के पहले कोई फैसला देना चाहते हैं?
वक्फ एक्ट का संशोधन जो हो रहा है समर्थन करते हैं? मैं पूछ रहा हूं आपसे, बताइए, बोलिए, मैंने सवाल पूछा, बताइए।
अमीश भाई, अमीश भाई, अमीश भाई, पहले मुझे इनका स्टैंड जानना है, पहले मुझे इनका स्टैंड जानना है, इनकी पार्टी का स्टैंड जानना है।
नहीं नहीं, अमीश भाई नहीं आएंगे, ये सवाल जनता का है। वक्फ एक्ट का संशोधन होना
अमीश भाई, अमीश भाई
बोलिए आनंद दुबे, बोलिए बोलिए।
चाहिए या नहीं होना चाहिए? हिंदुओं को
एक एक
इनको शांत कराइए, अमीश भाई
बराबर हक
गौरव गौरव गौरव,
इनको
मिलना चाहिए या नहीं मिलना
उनको भी
शांत कराइए।
चाहिए?
चालीस सेकंड अपनी बात रखनी चाहिए। गौरव भाटिया, ओके आनंद दुबे 40 सेकंड।
पहले पहले मुझे आज गौरव
हाँ बोले बोले बोले, ज़रूर।
एक स्टांस में तो बदलाव आया आनंद दुबे, एक बदलाव आया है स्टांस के अंदर, एक स्टैंड में तो बदलाव आया है।
भाटिया जी से एक सवाल पूछने का अधिकार है। गौरव भाटिया, गौरव गौरव भाटिया जी, आप अगर हिंदू हैं, आप सनातनी हैं,
जो कोर स्टैंड होता था shivsena, shivsena का, उस स्टैंड में बदलाव आ गया है आपके गुट में।
कोई बदलाव नहीं, आपकी सोच है अमीश भाई, कौन सा बदलाव आया?
प्रश्न है मेरा।
मैं गौरव भाटिया जी से एक सवाल पूछता हूं पूरे देश के सामने। गौरव भाटिया जी, आप हिंदू हैं, आप सनातनी हैं, आप कहिए कि शिरडी वाले साईं बाबा को लेकर आपके मन में क्या प्रतिमा है? आप उन्हें भगवान का दर्जा देते हैं, एक गुरु का दर्जा देते हैं, एक देवता मानते हैं, महापुरुष मानते हैं। आप बताइए, क्योंकि आज जो खबरें आ रही हैं, बनारस के चौदह से ज्यादा मंदिरों से उनकी प्रतिमा, उनकी मूर्तियों को हटाया है वहां के लोगों ने।
ये देख, चलिए आनंद आनंद को मैं जवाब दे सकता हूँ।
अगर हमारे साईं बाबा जो महाराष्ट्र के साथ साथ करोड़ों हिंदुओं के आस्था का प्रतीक है, अगर आप लोग ऐसी गंदी राजनीति पे उतर आओगे तो हिंदू भी सबक सिखाएगा, मुसलमान
मैं उत्तर देता हूँ।
लेकिन लेकिन
भी सबक सिखाएगा, सिख भी सबक सिखाएंगे, ईसाई भी सबक सिखाएंगे।
नहीं, मैं उत्तर देता हूँ।
कोई अधिकार नहीं है, देश तोड़ने की बात मत करिए।
लेकिन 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 गौरव भाटिया, गौरव भाटिया, BJP के लिए महाराष्ट्र में अंगूर खट्टे हैं, कहावत है अंगूर खट्टे हैं।
यह देश सभी का है, यह देश, यह देश सनातनी है।
आप अपनी सीटें नहीं बचा पाए, आपकी स्थिति खराब हो गई। यूपी में आप अपनी सीटें नहीं बचा पाए, आपकी स्थिति खराब हो गई, इसलिए अंगूर खट्टे हैं, इसलिए आप vote jihad की दुहाई दे रहे हैं। आपके नेता गली गली जाके बोल रहे हैं कि देखिए vote jihad हो गया, अब हमें बचाइए। क्या आपको लगता नहीं है पॉलिटिकली आप कमजोर पड़े हैं? और इसमें कोई मतलब, जिसमें सीटों के लिहाज से मैं बात कर रहा हूं, सीटों के लिहाज से आपकी सीटें कम आई हैं महाराष्ट्र और उत्तर प्रदेश के अंदर। अब इस vote jihad का हल्ला मचाने से क्या लाभ होगा? Devendra Fadnavis कह रहे हैं कि vote jihad हो गया, vote jihad हो गया। BJP के यूपी के नेता कह रहे हैं देखिए कई सीटों में vote jihad हो गया। हराया ना सीधी लड़ाई के अंदर, सपा ने आपको हराया। आज सपा तीसरे नंबर की पार्टी देश में है, पहले नंबर की पार्टी उत्तर प्रदेश में है Lok Sabha के अंदर, और आपकी एक स्ट्रगल हो रही है। यह समय का दौर है
चलिए उत्तर दे दो,
जी।
उत्तर दे देता हूँ। देखिए गजब की बात करते हैं amish devgan जी, आप भी कभी कभी आप कह रहे हैं अंगूर खट्टे हैं। अरे उत्तर प्रदेश में है किसकी सरकार है? भाजपा की। महाराष्ट्र में किसकी सरकार है? भाजपा की। चुनाव के अभी परिणाम आए नहीं है, अंगूर खट्टे हैं। अरे उनसे पूछिए जिनकी दाढ़ और जिनके दांत हमने तोड़ दिए हैं राजनीतिक लड़ाई में, और अखरोट तोड़ने का प्रयास कर रहे हैं बिना दांतों के। मैंने अभी आपसे पूछा, क्या उद्धव ठाकरे को शर्म नहीं आनी चाहिए? बाला साहब ठाकरे ने कहा था सोनिया गांधी के सामने हिजड़े झुकते हैं, और वीर सावरकर को वीर मानते थे।
अरे आपको शर्म आनी चाहिए, आपको शर्म नहीं आती
अब rahul gandhi कहते हैं वीर
आनंद
है?
सावरकर जी बीच में ना बोले, बीच
दुबे शांत।
रामेश्वरम हार गए, नासिक हार गए, रामटेक हार गए, आपको शर्म नहीं आती है?
बीच में ना बोले, बीच में ना।
चित्रकूट हार गए, अयोध्या हार गए, काशी में पीछे चले।
अच्छा चलिए हो गया, अब आपका हो गया, अब मैं अपनी बात रख लूं।
अच्छा सुनिए, <laughs> अभी जी ये बौखला गए क्या? वो कहीं मशाल इनके बालों को ना जला दे, अंदर से ये दिल जले हैं, दिल जले, वो मशाल जला देगी इनको, मैं बता रहा हूं।
मैं बौखलाया हूं, मैं बौखलाया हूं, मैं तो मुस्कुराता रहता हूं, मैं मुस्कुराता रहता हूं, मैं नहीं बौखलाता, मैं नहीं बौखलाता, मैं नहीं बौखलाता, मैं नहीं बौखलाता।
अरे तो शांत रहिए ना आनंद भैया, काहे इतना गुस्सा करे हो? सोनिया सेना बन गए तो गुस्सा करोगे?
पहले आप मुस्कुराइए, पहले आप मुस्कुराइए, आप मुस्कुराइए पहले, अपने गम को
मत करो इतना गुस्सा, अच्छा नहीं लगता है।
चलिए
इतना चेहरा आपका
छुपाइए।
मुस्कुराने पे मुस्कुराने पे rahul gandhi ने एक बड़ा बयान दे दिया है।
अच्छा प्यारा नन्ना मुन्ना।